नमशकार पंजाब की सियासत से बड़ी खबर यह है कि कैप्टर नमरिंदर सिंग अड़ चुके हैं उनका कैप्टर वाला जो सक्त मिजाज है वो सामने आया है और जो विश्वस निये सूत्र हैं वो ये बताते हैं कि कैप्टर अमरिंदर संग ने जो कमिटी सोनिया गादी जी ने जो कमिटी बनाई थी उस कमिटी के सामने जाकर साफ इस बात को कहा है कि वो नहीं चाहते कि नवजोज सिंसिद्धू राज के डेपिटी सियम बने या प्रदेश कॉंगरेस के प्रधान बने इससे मैसेज साफ है कि चुनाव से कुछ महिने पहले अमरिंदर का स्टैंड इसमें पूरी तरह क्लियर है उन्होंने कमिटी को ये बताया है ये सूत्रों के विश्वसी सूत्रों के हवाले से खबर है लेकि दोसी तरफ खबर ये भी आ रही है कि आला कमान सिद्धू को सदस्यता युजना में शामिल हो आज तिर्फ भुक्तान का लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है एक सत्य हिंदी का आ गया है लिंक डिस्क्रिप्शन में डवलोड कर लीजिए अमरिंदर सिंग उन्होंने बताया जाता है कि साफ किया हुआ है कि सितु को कैबिने में अगर डेपिटी सीम बनाय जाता है या उनको प्रदेश कॉंग्रेस का प्रदान बनाय जाता है तो इससे 2022 के विधान सबाद चुनाओ के लिए कॉंग्रेस के सियासी समी करण गर्बढ़ा सकते हैं आप जानते हैं कि प्रदेश कॉंग्रेस में जवर्दस रार मची हुई है सिद्दू ने मोर्चा खोला हुआ है कैप्टार अमरिंदर सिंग के खिलाफ और इसलिए खोला हुआ है कि सिद्दू का एक कहना है कि 2015 में जो श्री गुरूगरन साहिब जी की बेयत्भी का मामला था या उससे जुड़ा जो कोटक पुरा गोली कांट था इसके दोशियों को अब तक सजा नहीं मिली है और इस वज़े से पंजाब की जन्ता में रोश है क्योंकि 2017 के विधान सबाचुनाओं में कॉंग्रेस ने वादा किया था अमरिंदर सिंग ने वादा किया था कि इसके दोशियों को सजा दिलवाई जाएगी लेकिन वो सजा नहीं दिलवाई गई है और इसको लेकर सिद्दू के साथ तमाम नेता आ खड़े हुए है सिद्दू के साथ प्रताब सिंग बाजवा भी है चरणजी सिंग चन्नी भी है और भी कई विधायक है परगट सिंग है सुर्जी सिंग धिमान है बहुत सारे डेताओं ने कहा है कि पंजाब के अंदर अफसर साही हावी है उनकी बात नहीं सुनी जाती है और कैप्टन अमरिंदर सिंग पर ताना शाही बरे व्यवहार की भी बात उन्होंने कही है ऐसा भी पता चला है ये बात है सारी कमेटी के सामने रखी गई और जब सियासी रार बड़ी पंजाब की तो सोनिया गादी ने एक कमेटी बनाई तीन मेंबर्स की जिसमें हरीश रावट जो वहां के मामलों के पंजाब के प्रभारी है कॉंग्रेस के मलिकारदूं खड़ गए और तीसरे नेता जैप्रगाश अगरबाल जो दिल्ली के पूरु सांसत है पूरु अध्यक्ष दिल्ली कॉंग्रेस कमेटी के है तो जब इन नेताओं ने सब को सुना कई विधायकों सब लगबख सभी विधायकों नेताओं से बाचीत हुई प्रदेश कॉंग्रेस के प्रधान सुनिल काखड को बुलाया गया और अब जो सियासी मैसेज सामने आ रहा है और कहाए जा रहा है कि कल रिपोर्ट सौंफ दी जाएगी कॉंग्रेस अध्यक्ष सोनिया गादी को इस कमेटी के द्वारा लेकिन इसमें जो कैप्टर्ण अमरंदर सिंग का पक्ष है वो बहुत स्टैंड क्लियर है कि वो सिंदू को डेपिटे सीम या प्रदेश कॉंग्रेस का प्रधान नहीं बनाना चाहते वो इसके लिए तयार नहीं है तो ऐसे में एक जो दूसरी ख़बर है उसमें ये कहा जा रहा है कि असन्तोष को थामने के लिए जो बागी विदायाग है काबिनेट में जबकि अमरिंदर्स के लिए तयार नहीं है इसके अलावा एक और फॉर्मुला ये है कि दो डेपिटे सीम मनाई जा सकते हैं एक सिंदू को और एक दलिक बिरादरी से किसी शक्स को डेपिटे सीम मनाई जा सकता है इसी तरह प्रदेश संगेडन में भी प्रदेश कॉंग्रेस अध्यक्ष सुनिल जाखड का कारिकाल खत्म हो चुका है लेकिन उनको बदलने की जो चर्चा थी उन चर्चाओं को विराम लगाए गया है क्योंकि प्रदेश कॉंग्रेस अध्यक्ष बनना चाहते है नव्जोस सिद्धू ऐसा कहा जाता है लेकिन अमरिंदर सिंग साफ कह चुके है कि वो इसके लिए कते ही तयार नहीं है तो अमरिंदर सिद्धू के डेपिटेसियम बनने के लिए भी तयार नहीं और प्रदेश कॉंग्रेस प्रदान बनने के लिए भी तयार नहीं ऐसे में सुनील जाकर को पतपर बनाये रखा जाएगा और यहां दो कारिकारी प्रदान बनाये जाएगे इसमें एक दलित बिरादरी से किसी वेक्ति को प्रदान लिया जाएगा और एक और हिंदू चेहरे को आगे किया जाएगा ऐसा कुछ प्लान है लेकिन कॉंग्रेस आला कमान के लिए एक बाता है कि कैपटन अमरिंदर सिंह से जोखेम लेना आसान नहीं होगा उनको नाराज कनने का जोखेम कॉंग्रेस आला कमान नहीं ले सकता क्योंकि अम्रिंदर सिंह बहुत पुराने नेता है सियासत में उनका लंबा अनुभव्व है और कॉंग्रेस पार्टल में भी उनका लंबा अनुभव है और 2017 के चुनाओं के बगत भी कैपटर अम्रिंदर सिंह के बगाऊती तेवर थे जब उनको प्रदेश कॉंग्रेस का द्यक्ष बनाया गया था प्रताफ सिंग बाजवा को हटा कर तब भी ये कहा जाता है कि काटर अमरिंदर सिंग ने आला कमान से कहा था कि उन्हें प्रदेश कॉंग्रेस से द्यक्ष की कुरसी दी जाया और अला कमान को उनके आगे जुग पढ़ा था और सिद्दू ने था कि वो कॉंग्रेस को जीता सकते हैं कॉंग्रेस को जीत मिली थी लेकिन उसके बाद अब विधान सबा चुनाओं से कुछ मेरे पहले शमशेर सिंग दूलों हो या परताफ सिंग बाजवां हो या नव्जो सिंग सिद्दू हो और बाकी नेता इसके सामने ये वादा किया है कि विधान सबा चुनाओं से पहले चाहे बेदभी का मामला हो या इससे जुड़ा जो कोटकपुरा गोली कांड हो इसमें उनकी सरकार कारवाई करके दिखाई दी और क्योंकि यही एक सबसे बड़ा मुद्दा है अगर इसमें अमरिंदर सरक के अंदर दिखाई गी तो आला कमान ने पूरी ताकट जो की है और इसमें अगर कैप्टर नमरिंदर 2015 के मामला कोई दोश्यों के खिलाफ एक्शन ले लेते हैं तो सारा गुस्ता ठंडा हो जाएगा और विधान सबा चुनाओं से पहले कॉंग्रेस के इस्तिते वहाँ ठी के लिए आसान होगा लड़ना आसान होगा क्योंकि जाहे प्रताप सिंग बाजवा हो वो भी प्रदेश कॉंग्रेस के अध्यक्ष रहे हैं शमशेर सिंग दूलोन अब जो सिंग से दू हो बाकी लोगों इन सब लोगों को साथ कलेक्टिव लेडरशिप में लेकर जाना कॉ जो ये फॉर्मूला निकलेगा एक सुलह का इसमें क्या सिद्धू कैबिनेट में एड्जेस्ट हो पाएंगे जबकि खबर ही आ रही कि अमरिंदर सिंग ने इसके लिए मना किया है और प्रदेश कॉंग्रेस प्रधान में किस तरह दो कारी-कारी प्रधान बनाई जाते हैं कैबिनेट में दो डेपिटेसी हम बनाई जाते हैं आने वाले दिनों में पंजाब की सियासत के में जो संघर्ष कॉंगरेस के बीच हुआ इसको शुर्मूला साफ होगा लेकिन इतना तयह है कि अमरिंदर सिंग महाराजा अमरिंदर सिंग कैप्टन अमरिंदर सिंग को नार कर चुगे हैं तो पंजाब के अंदर अमरिंदर सिंग का सियासी कोशल जो कोशल है वह भी कसोटी पर है पंजाब से जुड़े हुए वहां की सियासल से जुड़े जो तमाम अपडेट सुंगे वह मैं आपके लिए सत्य हिंदी पर लाता हूं धन्यवद्ध सत्य हिंदी का एप डाउनलोड करें गूगल प्ले स्टोर पर